स्वागत है दोस्तों आपका आपके यूट्यूब चैनल UNIQUE STAR पर। दोस्तों आज की शिक्षा से संबंधित सारी खबरें आपके पास बहुत ही तन्मयता से पहुंचाई जाएंगी। टॉप विदेशी कॉलेजों में प्रवेश की राहें खुल गई हैं दोस्तों। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में भी भारतीयों के लिए अवसर पर्याप्त तौर पे मिल रहे हैं। संस्कृत और पाली और प्राकृतिक भाषा में भी छात्रवृत्ति मिलेगी, इस चीज़ को ध्यान रखना है। दीक्षांत समारोह में मेडल पाने में बेटियां टॉप पर है दोस्तों। पैंसठ फीसद से अधिक बेटियों ने मेडल विवि के दीक्षांत समारोह में जो है उनको मिलेगा। 170 से अधिक बेटियां जो हैं मेडल पाएंगी और हर कोर्स में टॉपर बेटियां हैं दोस्तों। देखिए आज परचम लहरा रहा है इन बच्चों का। नियुक्ति पत्र और स्कूल आवंटन की ऑनलाइन मिलेगी जानकारी। जो बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार से अधिक नियुक्ति होने वाली है वो सब कुछ ऑनलाइन आवंटन होगा दोस्तों, इस चीज़ को ध्यान रखना है। दरोगा के बारह हज़ार सॉरी बारह सौ पचहत्तर पदों के लिए आज से आवेदन स्टार्ट हो गया है। ध्यान रखिएगा W W dot B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर अपलोड कर दी गई है। और ध्यान रखिए एक अगस्त 2023 तक स्नातक या उसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और आपको मैंने अपने ही वीडियो में दोस्तों सारी सूचना दे रखी है, इसके लिए हेल्पलाइन भी आपके पास है। एजुकेशनल टूल्स, जो एजुकेशनल आई ए टूल्स हैं जो स्टूडेंट के लिए बेस्ट है, उसमें देखिए दोस्तों chat GPT, chat GPT, program, pro, programming helper, tutor AI, scholarship, ये एप्लीकेशन है जो आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकता है। चार साल के नए स्नातक कोर्स में घटेगा क्रेडिट और विषय दोस्तों, ध्यान रखिएगा इस बात को। इसमें दिया है कि 2024-25 से स्नातक विद स्पेशल एजुकेशन की तैयारी हो रही है। आर्थिक तंगी से नहीं छूटेगी आठवीं के बाद की पढ़ाई। बारहवीं कक्षा तक के मेधावी छात्रों को मिलेंगे बारह हजार रुपये सालाना। परिवार की सालाना आय साढ़े तीन लाख रुपए से कम वाले छात्र होंगे पात्र। ठीक है दोस्तों, जुटाई रिक्त पदों की जानकारी, टीजीटी पीजीटी में मांगी द्वितीय काउंसलिंग। अवशेष पैनल के अभ्यर्थियों ने एडी को बताया रिक्त पदों का विवरण। एडी माध्यमिक करा रहे हैं जेडी और डीआईओएस के पदों का सत्यापन। हाई स्कूल पास वाली भर्ती में बीटेक और एमटेक वाले भी दोस्तों देखिए कितना मारा मारी है उत्तर प्रदेश में। थोड़ी सी भर्ती निकालती है ये सरकार। ये जानती है कि कैसे हमें युवाओं को अपने उंगलियों पर नचाना है। चपरासी व हवलदार आदि के मात्र पंद्रह सौ अट्ठावन पदों के लिए पच्चीस लाख सैंतालीस हजार आवेदन आए हैं दोस्तों। और आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े डिग्री वाले इसमें प्रतिभाग किए हैं। ग्यारह साल से उच्च प्राथमिक में प्रधानाध्यापक बनने की प्रतीक्षा कर रहे हैं शिक्षक दोस्तों, ध्यान रखना इस बात को। यूपी बोर्ड पंजीकरण को छः दिन का मौका, नए शिक्षक भर्ती के लिए तीसरे दिन भी दिया गया धरना दोस्तों।
बिहार ने न्यायिक सेवाओं में ईडब्ल्यूएस के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण की घोषणा कर दी है। बिहार सरकार ने न्यायिक सेवाओं और राज्य संचालित लॉ कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण की घोषणा कर दी है दोस्तों। बिहार में जो भर्ती रद्द हुई थी पुलिस की, उसका डेट आ चुका है दोस्तों, 26 नवंबर, 3 दिसंबर और 10 दिसंबर को वह पुनः परीक्षा आयोजित की जाएगी। शिक्षा जगत की सबसे महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों, Pierre Agostini, Ferenc Krausz, Anne L L'Huillier को फिजिक्स का नोबेल मिल चुका है। ध्यान रखिएगा, एग्जामिनर दे सकते हैं एग्जाम में इसका क्वेश्चन। दोस्तों जो बिहार टेट में परीक्षा हुई थी उसका रिजल्ट काफ़ी बेहतर रहा। सामान्य कोटि के 50 परसेंट, पिछड़ा वर्ग के पैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अत्यंत पिछड़ा वर्ग बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति चालीस प्रतिशत, दिव्यांग चालीस प्रतिशत, महिला चालीस प्रतिशत। तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा बना है बिहार टेट का दोस्तों, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। एस टी टी में seventy nine point nine seven nine प्रतिशत अभ्यर्थी उत्तीर्ण, पेपर वन में बयासी प्रतिशत, पैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत और पेपर टू में चौहत्तर दशमलव तीन सात प्रतिशत अभ्यर्थियों का परचम लहराया गया है दोस्तों। पीएचडी करने वाले या उसका ख्वाब देखने वाले लोग सावधान। पीएचडी में रिसर्च गाइड के बदल दिए गए नियम, यूजीसी ने लागू की कई शर्तें, इसको एक बार जरूर पढ़िएगा। सिपाही भर्ती एक अक्टूबर को ही परीक्षा रद्द हो गई है दोस्तों, जब पेपर लीक हो गया था तब की बात है ये। सत्तर हजार शिक्षक पदों के लिए अधियाचना जल्द।